सब्सक्राइब के लिए एसन जोती लर्निंग चैनल को और बियल आइकन को दबाईए इसमें जो है हम यूज अप्टू टी डेवलो इसी के बारे में डीटेल में पढ़ेंगे उसका यूज कैसे होता है और कैसे संटेंस बनाते है यह जो टू है टी डेवलो यह एडवर्ग होता है और इसके दू मियनिंग होते है यह तो होता है अलसो भी और एक आशज से इसमें आशाव करते हैं इसलिए पाले जो है भी के बारे में डीटेल करेंगे जैसे है आई तू एंटू अटू मुंबईय मैं भी मुंबई गया यहां टू है और से कॉमा दोनों साइड कमपस लिए और बीना कॉमा के लिख दिया आई टू वें टू मुंबई तो यह गलत हो जाएगा इसलिए इस टी डेवलो के दोनों साइड आपको कॉमा लिखना है और यह जिसके पास रहता है उसी को जो है उसी को एक मुंबई को मोडिफाइं कर रहा है मैं मुंबई भी गया मतलब बहुत जगा वहां पर मुंबई भी गया है तो यह तो यह तो भी की बात हो गई अब आते हैं तो यूज जो है एक्सेस अफ एनिफिंग में कहसा थे इसी में बहुत जागा यूज होता है ठीक है टी डवलो पहले बताए कि यह एड़वर्ब है और आपको पता होगा कि एड़वर्ब के बाद एक्जेक्टिव एड़वर्ब लिख सकते हैं तो जो इंग्लिज में सेंटे लिख झाहिए और इसका मतलब होताै टीडव ओल का किसी चीज का एक्सेस होना मतलब की लिमीट से जितना नहीं होना है too much it is too much for me too much का मतलब है कि यह मैं वर्दास नहीं कर सकता यह behavior limit से ज्यादा हो गया too much का मतलब यहां पैसा है और rent of the room is too high मतलब इस room का rent too high है इतना हाई है कि कोई आदम पे नहीं कर सकता इसी के लिए तो two का मतलब यह तो समझेंगा एक्सेस अब two को हम चेंज करते है टी डेवलो को so that में चेंज करते है he is too weak to run तो इसका मतलब वो का कि two weak तो समझेंगा कि access उतना कमजोर है बहुँ जादा कमजोर है तो इतना कमजोर है कि वो दौर नहीं सकता है तो so that में convert करेंगे तो यह का he is so weak that he cannot run यहाँ पर वो इतना कमजोर दोनों का meaning सेम है इसमें यह है कि removal of two है two को remove कर दिये और उसके जगा दूसरे तरीके से so that का use करके sentence बना लिये उसके बाद है she ate she was too old to play she was so old that she could not play देखिए पास्टेंस में है इसलिए यह कैन के जगा could रिखा हुआ है she was so old that she could not वो इतनी उम्र की है कि वो नहीं खेल सकती है और यहाँ है he ate too much he ate more than enough more than enough का मतलब यह हुआ कि वो limit से ज्यादा करता है too much का मतलब होता है too much का मतलब limit किसी भी चीज की limit होती है उससे ज्यादा हो जाने का मतलब है too much यह है he is too intelligent not to understand it इस बात को याद रखिएगा कि यह too negative sense में आता है और यहाँ not लिखा हुआ तो दो negative जो है एक ही sentence में sense करने वाला यह जो है affirmative sentence का indication देता है इसका होगा he is so intelligent that he will understand it याद रखिएगा he is too intelligent not to understand को so that में इसी तरसे convert करेंगे he is so intelligent that he will understand it इसमें not नहीं है not नहीं है क्योंकि उपर दो negative sentence है thanks a lot to all